हाय, मैं Dr. Biswaroop Roy Chowdhury और ये वीडियो स्पेशली Dainik Bhaskar समूह के लिए है। उनके कुछ सवाल हैं और मेरे जवाब। अ, पहला सवाल, ये सारे सवाल blood pressure से जुड़े हुए सवाल है। पहला सवाल है, आप diabetes को बीमारी नहीं मानते, क्या B P के साथ भी ऐसा ही है? एग्जैक्टली ऐसा ही है। मैं आपको एग्जाम्पल से एक्सप्लेन करता हूँ, एक मिनट लगेगा समझने में आपको। अ, एक पेशेंट जैसे ही वो डॉक्टर के ऑफिस में जाता है, जैसे ही वो डॉक्टर को देखता है, उसका blood pressure बढ़ना शुरू हो जाता है। जितना बूढ़ा डॉक्टर उतना ज़्यादा blood pressure, जितनी सारी डिग्रियां उतनी ज़्यादा blood pressure और बढ़ जाती है। जितना बड़ा हॉस्पिटल, जितना महंगा हॉस्पिटल, मानो कि blood pressure और बढ़ जाता है। तो वो जो blood pressure है वो उस पेशेंट का अपना एक्सेस blood pressure नहीं है, that is because of the doctor itself. और जैसे ही वो हॉस्पिटल से बाहर निकलता है, blood pressure दोबारा नॉर्मलाइज हो जाता है। इसे कहते हैं Medical भाषा में वाइट कोट सिंड्रोम। और ये देखा गया कि अस्सी परसेंट पेशेंट्स जो प्रेजेंटली दवा ले रहे हैं उनका जो बढ़ा हुआ blood pressure होता है वो दरअसल वाइट कोट सिंड्रोम का शिकार है, ना कि इन रियलिटी वो blood pressure के पेशेंट्स हैं। सो अस्सी परसेंट लोग आप में से जो लोग दवा ले रहे हैं, एक्चुअली आपको दवा की आवश्यकता ही नहीं है, वो सिर्फ मोमेंटरली होता है। आपका अगला सवाल है, B P बढ़ना ज़्यादा खतरनाक है या कम होना? कैसे समझ आता है कि B P कंट्रोल में नहीं है? देखिए, बोथ the ways, बहुत ज़्यादा होगा तो भी दिक्कत आ सकती है, बहुत कम रहेगा हमेशा तो भी दिक्कत आ सकती है। अब बहुत ज़्यादा कितना होता है? 160 बाई हंड्रेड से नीचे कुछ भी है तो वो बहुत ज़्यादा नहीं मानेंगे। हाँ, 160 से बाई हंड्रेड लगातार रहता है, घर पे भी हर मौके पे भी, तो उसे ज़्यादा बोल सकते हैं। सिमिलरली हंड्रेड बाई सिक्सटी तक ओके है, उससे नीचे लगातार रहता है तो वो कम बोल सकते हैं। लेकिन यहाँ भी जैसा आपने पूछा है कि कैसे पता चलेगा B P ज़्यादा है या कंट्रोल या कम है, जब आपको डिस्कम्फर्ट होगा, हेडेक होगा, लेथार्जिक होगा, वीकनेस होगा, तो ये सारे इंडिकेशंस हैं कि blood pressure is not in the right place. So अगर कोई सिम्टम नहीं है तो जो आपका blood pressure है वो आपके लिए ठीक blood pressure है, need not to worry about it. आपका अगला सवाल है, रिसर्च कहती है कि मोबाइल फ़ोन से भी B P बढ़ सकता है, आपके अनुभव से क्या सचमुच ऐसा होता है? डायरेक्टली ऐसा नहीं होगा, एक दिन में ऐसा नहीं होगा। इनडायरेक्टली लॉन्ग रन में मोबाइल यूज़र्स के बॉडी में ट्यूमरस ग्रोथ होने के चांसेस बढ़ जाते हैं और जब जब ट्यूमर बढ़ते आएंगे आपके बॉडी में ज़्यादा होंगे तो उससे इनडायरेक्टली blood pressure भी बढ़ेगा। सो blood pressure का बढ़ना कोई बीमारी नहीं है, वो सिम्टम ज़रूर हो सकता है कि बॉडी में कोई नेगेटिव बदलाव आया है। आपका अगला सवाल है, किसी को B P की परेशानी हो तो उसे सबसे ज़्यादा किस चीज़ से डरना चाहिए? दो चीज़ों से। पहला सॉल्ट, वाइट सॉल्ट, और दूसरा तेल। ये दो हैं आपके सबसे बड़े दुश्मन। ये दोनों चीज़ आप कम कीजिए, छोड़ दीजिए। B P अगर है भी, पहली बात तो मैंने आपको बताया एक सौ साठ बटे सौ लगातार रहना, हर सेटिंग में रहना, उसे आप B P मानेंगे। आपका अगला क्वेश्चन है, गुस्से में B P बढ़ना एक मुहावरा या व्यंग्य की तरह लिया जाता है, क्या गुस्से लोग B P का ज़्यादा शिकार होते हैं? देखिए, गुस्से में आंसर इज़ यस, गुस्से में रहेंगे तो आप का B P उससे बढ़ता है। एक्चुअली गुस्से में रहने से, जब हम गुस्से में होते हैं तो बॉडी स्ट्रेस हार्मोन प्रोड्यूस करता है। स्ट्रेस हार्मोन जो है वो हमारी बॉडी को प्रिपेयर करता है इमरजेंसी सिचुएशन को हैंडल करने के लिए। लेकिन अगर हम लगातार गुस्से में रहेंगे तो स्ट्रेस हार्मोन की मात्रा इतनी बढ़ जाएगी, एंड स्ट्रेस हार्मोन जब ज़्यादा होगा that may lead to high blood pressure. So ये सही बात है, गुस्सा contributes to high blood pressure and that may contribute to heart attack, brain stroke etcetera. आपका अगला सवाल है, ज़्यादातर माना जाता है कि 120/80 B P हो तो आप सेहतमंद हैं, लेकिन कुछ एक्सपर्ट 160/100 को भी सही मानते हैं, इतना अंतर क्यों और स्टैंडर्ड वैल्यू क्या है? देखिए, 1993 से पहले जेएनसी जॉइंट नेशनल कमेटी की जो रिपोर्ट थी 1993 तक, वो था 160/100, यानी कि किसी भी इंसान का blood pressure 160/100 से ऊपर होगा तभी उन्हें दवा दिया जाता था। लेकिन उसके बाद जेएनसी 5 आया और अभी प्रेजेंट की बात आपने लिखा है 120/80, पहले 140/90 आया, उसके बाद 150, 120/80 तक पहुंच गया। सो धीरे धीरे ये वैल्यू कम होती जा रही है, कम होती जा रही है। ये कोई अचंभे की बात नहीं होगी कि इस साल के अंत तक आप देखेंगे कि स्टैंडर्ड 120/80 से कम होकर 115/75 ही रह गया। बोलने का मतलब ये है कि धीरे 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 under the influence of pharmaceutical company ये जो आंकड़े हैं ये स्क्वीज होता जा रहा है, और जैसे जैसे आंकड़ा स्क्वीज होता जा रहा है, क्या हो रहा है, वैसे वैसे ऐसे लोग जो blood pressure की दवा जिनको रिकमेंड की जा रही है उनकी तादाद बढ़ती जा रही है। ऑल्दो दे आर हेल्दी, लेकिन सिर्फ कागज़ में दिखाया गया है, साबित किया गया है कि आप एक पेशेंट हैं। सो एक्चुअल वैल्यू जो है जिसको आप रेफरेंस मान सकते हैं वो है 160/100। अच्छा, ये आप मेरी बात मत मानिए, इसके लिए आप रेफर कीजिए कॉकरेन डेटाबेस 2018। कॉकरेन डेटाबेस 2018 की रिपोर्ट ये कहती है अगर किसी का blood pressure 160/100 से नीचे ऑलरेडी है तो उसे दवाई देने से कोई फ़ायदा नहीं है, दवा देके blood pressure को और घटाने से फ़ायदा की जगह नुकसान है। हाँ, अगर पेशेंट का या किसी भी इंसान का blood pressure 160/100 से ऊपर है और लगातार है, तभी वो असली हकदार है दवाओं का या लाइफस्टाइल को चेंज करने का। सो 160/100 is the authentic point of reference, और ये साबित किया है कॉकरेन कोलैबोरेशन 2018 की रिपोर्ट में भी। आ, आपका अगला सवाल है, diabetes कंट्रोल की तरह आ, क्या खाने पीने की आदतों का कोई फार्मूला है जिससे हर कोई अपना B P कंट्रोल कर सके? फार्मूला है, बहुत ही आसान। पहली चीज़ क्या नहीं लेना है, याद रखिए, कोई भी चीज़ जो एनिमल से आती है, जानवरों से आती है, उसे परहेज, उसको नहीं लेना है। जैसे डेयरी प्रोडक्ट है, एनिमल फूड है, चिकन, मटन, फिश, अंडा, ये सब चीज़ नहीं लेना, पहली चीज़। दूसरा नमक, नमक और तेल, मैंने पहले ही बताया। एक्चुअली नमक क्या करता है, नमक आपके बॉडी में पानी को स्टोर कर देता है और जितना ज़्यादा पानी स्टोर होगा उतना blood pressure बढ़ेगा। तो इन चीज़ों को हटाना है, दो चीज़ ज़िंदगी से हटानी है और दो चीज़ जोड़नी है। वो क्या जोड़नी है, बहुत ही सिंपल बात है। पूरे दिन भर में आपको ये देखना है कि आपके पूरे डाइट का कम से कम 50% पार्ट फ्रूट्स एंड वेजिटेबल हो, फ्रूट्स एंड रॉ वेजिटेबल। मानो पूरे दिन भर में आप 2 केजी खाना खाते हैं तो क्यों ना 1 केजी सिर्फ फल और सब्जी हो, कच्ची सब्जी, सलाद जिसे कहते हैं, राइट। अगर ये कर लें तो आपका blood pressure अगर 160/100 से ऊपर रहता है तो वो रह नहीं सकता। It will take only 3 days, 72 hours to get back to the normal blood pressure without medication. यहाँ अगला क्वेश्चन है, हम भारतीय नमक भी खूब खाते हैं और चर्बी पर भी कंट्रोल नहीं करते, ऐसे में B P कब और कितना खतरनाक बन जाता है? ऐसे में B P बहुत खतरनाक बन जाता है। एक्चुअली क्या होता है, जैसे मैंने बताया, नमक पानी को रिटेन करता है और आपका बॉडी फूलता जाता है, that is a excess water retention. और एक्सेस वाटर से सूजन होने लगती है, किडनी फेल होने लगता है, हार्ट ठीक से काम नहीं करता है, आपके बॉडी के हर ऑर्गन पर बहुत ही बुरा प्रभाव पड़ता है। आप एक्सपेरिमेंट करके देखिए, 3 दिन के लिए आप नमक छोड़ दीजिए, आप देखेंगे आपका वेट भी करीब 3 केजी या 1.5 से 3 केजी आपका वेट घट जाएगा। तो वो जो जो घटा वेट है वो फैट बर्न नहीं हुआ, वो आपकी बॉडी में जो एक्स्ट्रा वाटर था वो गायब हो गया। अब साथ में आप अपना blood pressure देख लीजिए, वो भी आपको कम मिलेगा। सो, यानी कि वो जो एक्स्ट्रा वाटर था वो आप ढो रहे थे, वो आपके बॉडी के लिए, हार्ट के लिए, इवन लंग्स के लिए, किडनी के लिए बहुत बड़ा बर्डन था। सो, यही मैं बोलूँगा कि नमक को आप ख़त्म कीजिए। कैसे? एक याद रखिए बात बहुत ही सिंपल, इंसान का बना हुआ कोई भी वस्तु में नमक खूब होता है, सोडियम बहुत ज़्यादा होता है, बिस्किट है, ब्रेड है, कोई भी पैक्ड फूड है, और भगवान के बने हुए किसी भी वस्तु में सोडियम, नमक बहुत ही कम होता है, जैसे fruits and vegetables, nuts, seeds, green leaves. So आप कोई भी चीज़ जब खाएं तो अपने आप से पूछिए, ये भगवान ने बनाया या इंसान ने बनाया? भगवान ने बनाया तो फ़ौरन खा लीजिए, उसे कुक करने की आवश्यकता नहीं है। ऐसा कर पाएंगे तो आपकी B P अगर बढ़ी है तो घट जाएगी और बढ़ी नहीं है तो बढ़ेगी नहीं। अगला क्वेश्चन यह है, क्या बच्चों को भी B P की समस्या होती है? बच्चों को B P की समस्या होती है, डेफिनेटली होती है।
अगर हाँ तो किस उम्र से और कितने किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? करीब पंद्रह साल, सोलह साल, उससे पहले बॉडी क्या करता है, बॉडी का एकोमोडेटिव मैकेनिज्म है, डाइवर्जन मैकेनिज्म है, जिसकी वजह से वो सॉल्ट कितना भी खाएंगे, चर्बी कितना भी खाएंगे, हाँ, उसके बाद भी blood pressure एक पर्टिकुलर रेंज के अंदर ही रहेगा, because it will contribute to something else, right. वो बर्डन करेगा हार्ट पे, हार्ट और बर्डन करेगा किडनी पे blood pressure को मेंटेन करने के लिए। लेकिन सोलह साल के बाद ये मैकेनिज्म बॉडी का धीरे धीरे एकोमोडेटिव जो मैकेनिज्म है वो कम होने लगता है। As a result of that सोलह साल के बाद भी बच्चे B P के पेशेंट बनना शुरू हो जाते हैं। B P का पेशेंट मतलब blood pressure हाई एक सौ साठ बटे सौ से। लेकिन blood pressure एक सिम्टम है, वो कोई बीमारी नहीं है। blood pressure ज़्यादा का मतलब ये है कि बॉडी में कुछ गड़बड़ है। मैं आपको उदाहरण से समझाता हूँ। ये पाइप है, ये मैं वाटर में फिट कर देता हूँ, टैप में फिट कर देता हूँ, मान लो ये पाइप, और पानी यहाँ से बह रहा है। अब वाटर का प्रेशर है पानी टैप पाइप के अंदर। अब पाइप को अगर मैं दबा दूंगा तो यहाँ वाटर प्रेशर बढ़ेगा या घटेगा? बढ़ जाएगा, वाटर प्रेशर बढ़ जाएगा। डायमीटर जैसे जैसे पाइप का घटेगा वैसे वैसे वाटर प्रेशर बढ़ेगा। Clear? Less diameter of the pipe, more water pressure. यही बात है, यही बात हमारे बॉडी के ब्लड वेसल्स में भी है। हमारे बॉडी का जो ब्लड वेसल है वो लगभग एक लाख किलोमीटर तक है और वो पाइप की तरह यहाँ पे पानी की जगह ब्लड फ्लो कर रहा है। और होता क्या है कि अंदर ब्लॉकेज हो जाते हैं। जैसे जैसे ब्लॉकेज होता है तो डायमीटर कम होने लगता है, जैसे जैसे डायमीटर कम होने लगता है so water pressure sorry blood pressure बढ़ने लगता है, blood pressure बढ़ जाता है। सो, जब भी blood pressure ज़्यादा होगा किसी का लगातार, इसका मतलब उसके बॉडी के अंदर, पूरे बॉडी में हज़ारों जगह पे ब्लड वेसल्स के अंदर छोटे छोटे ब्लॉकेजेस हैं और वो कई सारे जब ब्लॉकेज बन जाते हैं तो बॉडी एकोमोडेट करने के लिए, ब्लड सर्कुलेट करने के लिए ठीक से ब्लड का प्रेशर ऑटोमेटिकली बढ़ा देती है। सो blood pressure प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम यह है कि बॉडी में इंडिकेशन है कि बहुत सारे छोटे छोटे ट्यूमरस ग्रोथ है या ब्लॉकेजेस हैं। सो, अगर आप दवा लेके blood pressure को घटाएंगे भी तो भी जो मेन कॉज है, कॉज तो ब्लॉकेज है, वो तो वहीं का वहीं है, तो कॉज वहीं का वहीं है। यानी कि आप जब भी दवा लेते हैं blood pressure घटता है, but at the cost of making you more sick. आपके हार्ट को कमज़ोर करके मेडिसिन आपके blood pressure को घटाती है, ना कि उस ब्लॉकेज को हटा के। लेकिन अगर आप अपने 50% डाइट भी फ्रूट्स एंड वेजिटेबल का कर दें, कच्ची सब्जी और फल का कर देंगे 50% डाइट, तो धीरे धीरे ब्लॉकेज कम हो जाएगा करीब एक महीने से तीन महीने में। कैसे पता चलेगा ब्लॉकेज कम हो गया? बड़ा सिंपल, आपका blood pressure नीचे आने लगेगा, आपकी एनर्जी लेवल बढ़ने लगेगी, आपका एक्सेस वाटर रिटेंशन कम होने लगेगा, आपके बॉडी में जो सूजन रहता होगा तो वो गायब हो जाएगा। ये सारे इंडिकेशन है। अगर आप सीढ़ियों में चढ़ेंगे तो किसी को एंजाइना था तो एंजाइना नहीं रहेगा, तो ये सारे इंडिकेशन है। अब अगला आखिरी सवाल आपका है, दसवां सवाल, आप B P की दवा कंपनियों और बाजार का फैला का फैलाया में फैलाया हुआ डर कहते हैं, ऐसा क्यों? देखिए, blood pressure की जो दवा है जैसे ही आप लेंगे तो सबसे पहली बात, blood pressure की दवा पे दो साल तक रहेंगे तो आपका ब्लड शुगर भी बढ़ने लगेगा, कोलेस्ट्रॉल भी अनयूजुअली बढ़ने लगेगा, राइट। तो मतलब एक दवा से दो और दवाइयाँ आपको अल्टीमेटली लेनी पड़ेंगी। 73% पेशेंट जो blood pressure की दवा लेते हैं वो ब्लड शुगर की दवा भी लेते हैं और कोलेस्ट्रॉल की दवा भी लेते हैं। सो, अगर आप जॉइंट नेशनल कमेटी का फोर को देखेंगे, उसके सारे मेंबर्स को देखेंगे, उसमें से 70 परसेंट ऐसे मेंबर हैं जो किसी न किसी बड़े फार्मास्यूटिकल कंपनीज के एजेंट या डायरेक्टर या किसी न किसी प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट या शेयर होल्डर हैं। सो, वो लिस्ट आप खुद भी देख सकते हैं, JNC joint national committee four, right. So तो मैं ये बोलना चाह रहा हूँ, ये जो कमेटी बनती है जो ये डिसाइड करती है, अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन की कमेटी या जॉइंट नेशनल कमीशन की कमेटी, कि कितना blood pressure होना चाहिए, उस कमेटी में सत्तर प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो किसी न किसी कंपनी से, फार्मास्यूटिकल कंपनी से जुड़े हुए हैं। सो, उनके इसीलिए जो आउटकम आता है वो 120, पहले 160 बटे सौ था, फिर 140 हो गया, फिर 120 बटे अस्सी है, अब बात चल रही हो सकता है कि इससे भी कम हो जाए। जबकि एक इंडिपेंडेंट एजेंसी जैसे कॉकरेन कोलैबोरेशन मैंने बोला था, उनका पिछले साल का भी रिपोर्ट ये कहता है कि 160 बटे सौ से नीचे हो तो वो नॉर्मल है। ज़रा सोचिए, एक तरफ कॉकरेन कोलैबोरेशन 160 अभी भी बोल रहा है और एक तरफ अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन या जेएनसी जैसे लोग इसको लगातार घटाते जा रहे हैं, राइट। तो कहीं ना कहीं तो घोटाला है ही। और आप ये पाएंगे जैसे ही आप दवा शुरू कर देंगे, दवा शुरू करने के बाद blood pressure तो कम दिखेगा, लेकिन आपके हेल्थ प्रॉब्लम साथ में जुड़ते चले जाएंगे। क्योंकि याद रखिए, blood pressure अपने आप में कोई बीमारी नहीं है, blood pressure तो इंडिकेशन है कि कोई बीमारी आपके बॉडी में है, कोई ब्लॉकेज या ट्यूमर है जिसकी वजह से बॉडी ने अपनी blood pressure को बढ़ा दिया है। तो एक बीच का रास्ता ये कर सकते हैं, अगर आपको blood pressure घटाना ही है, अपने डाइट का 50 परसेंट आप फ्रूट्स एंड वेजिटेबल कर दीजिए और animal food and pet food को छोड़ दीजिए, बस यही आपकी दवा है, उसी से आपका blood pressure मेंटेन हो जाएगा और अगर बॉडी में कोई ब्लॉकेज वगैरह है वो भी चला जाएगा। सो, ये आप अपना सकते हैं जिसमें कोई नुकसान नहीं है। लेकिन एक बात है, अगर इसको अपनाया तो blood pressure एकदम से गिरेगा, तो blood pressure की मेडिसिन आप पक्का ही छोड़ दीजिए, नहीं तो हाइपरटेंशन की जगह हाइपोटेंशन हो जाएगा, वो और ख़तरनाक बीमारी है। सो, मेरी ये सलाह है कि आप इस डाइट पे आइए, blood pressure ड्रॉप करने लगेगा पहले दो तीन दिन के अंदर, तो दवा को आप एकदम छोड़ दीजिए, नहीं तो और ख़तरनाक हो जाएगा। With this I conclude the answer to all this questions.
All the best. This is doctor Biswaroop Roy Chowdhury. धन्यवाद।